हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है ashish pandey, आप पढ़ रहे हैं द टॉपिक MASTER अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल पर, जहां पर मिलते हैं आपको टॉपिक वाइज लेक्चर्स। साथ ही साथ हम देते हैं बेटा आपको बोर्ड की नोट्स, ताकि आप उसी तरह से अपनी नोट्स बना पाएं और वैसे ही आप लिखें और पढ़ें, ताकि आपके बोर्ड्स में बेहतर नंबर आए। आज का हमारा टॉपिक है, आज हम बात करने वाले हैं अवतल तथा उत्तल लेंस की। किस तरह से अवतल दर्पण, अवतल लेंस का निर्माण होता है, कैसे उत्तल लेंस का निर्माण होता है, कैसे इनकी पहचान करेंगे और क्वेश्चन किस टाइप के बोर्ड में आते हैं, ये सारी बातें आपको इसी सेशन में पता चल जाएंगी। आइए स्टार्ट करते हैं आज की इस प्यारे से सेशन को और बढ़िया तरीके से समझते हैं उत्तल तथा अवतल लेंस को। अरे यहां पर दर्पण लिखा है बेटा, तो इस दर्पण को काट कर हमें लेंस लिखना है। दर्पण की बात तो हमने बहुत डिटेल में कर ली है। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, अब हम बेटा जी लेंस पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं? लेंस पढ़ रहे हैं। तो जिस तरह से हमने सीखा था कि अवतल दर्पण का निर्माण इस तरह से किया जाता है गोलीय दर्पण से, और इस तरह से गोलीय दर्पण से उत्तल दर्पण को बनाया जाता है, उसी तरह से आज हमें सीखना है कि किस तरह से गोलीय लेंस बनाए जाते हैं और ये जो दो प्रकार के होते हैं अवतल और उत्तल, इनकी पहचान कैसे कर सकते हैं और इनका निर्माण कैसे होता है। आइए सीखते हैं बेटा, बहुत मजा आने वाली है। एक बार आप कॉन्सेप्ट सीख लें, देन मैं आपको बोर्ड की नोट्स दे देता हूं और ये बता देता हूं कि किस तरह से आपको लिखना है। आइए स्टार्ट करते हैं बेटा। देखो, अगर मैं लेंस की बात करता हूं तो लेंस को बनाना है तो आपको गोलीय दर लेंस की आवश्यकता होगी, एक गोल आकार का आपको लेंस चाहिए होगा। तो पहले एक लेंस से काम चल जाएगा क्या सर? नहीं, आपको उस तरीके के दो लेंस चाहिए होंगे। मैं बताता हूं आपको। जैसे सपोज दैट ये सामने जो आपको दिख रहा है, मान लो कि ये एक लेंस मैंने ले लिया जो गोल आकृति में है, ये एक लेंस मैंने ले लिया। तो इस एक लेंस से बेटा मैं अवतल और उत्तल लेंस नहीं बना सकता। हालांकि अर्ध अवतल लेंस और अर्ध उत्तल लेंस मैं बना सकता हूं, लेकिन मुझे तो पूरा का पूरा लेंस बनाना है और इस एक गोलीय लेंस से नहीं बना सकता। इसको मैं क्या कहता हूं, इसको मैं कह देता हूं गोलीय लेंस है ये, गोलीय लेंस है बेटा जी, ये गोलीय लेंस है सामने जो आपके दिख रहा है, ये गोलीय लेंस हो गया। तो एक से तो नहीं बनेगा, तो मुझे एक और चाहिए होगा, मुझे एक लेंस और चाहिए होगा। और उन दोनों को मैं क्या करूंगा, उन दोनों को मैं ऐसे जोड़ दूंगा, ऐसे करके, ऐसे करके उन दोनों लेंसों को मैं जोड़ दूंगा बेटा। और क्या करूंगा, इस पार्ट को यहां से कट कर दूंगा, इस पार्ट को यहां से कट कर दूंगा और इस पार्ट को बेटा मैं यहां से कट कर दूंगा। तो मुझे जो लेंस मिला ना, जरा ध्यान से देखना, मुझे जो बेटा लेंस मिला वो ये वाला मिल गया, ये सामने जो आपको दिख रहा है ये वाला बेटा मुझे लेंस मिल गया, ये ये डिजाइन का एक मुझे लेंस मिला, इस तरह की डिजाइन का एक मुझे लेंस मिल गया। आइए इसको काट के अलग कर लेते हैं। अगर मैं इसको यूं काट के ऐसे यहां पर अलग कर लूं तो ये इस तरह की आकृति का है, ऐसे, और बेटा जी ऐसे, ये जो दिख रहा है ये, तो इस टाइप का एक मुझे लेंस मिल गया है। और इस लेंस को मैं क्या बोलता हूं, अरे बच्चों ध्यान से समझना, ये एक प्रकार का बेटा लेंस है, ये एक प्रकार का क्या है, लेंस है। और इस लेंस को मैं बोलता हूं उत्तल लेंस। क्या बोलता हूं बेटा, उत्तल लेंस बोलता हूं। तो आगे मैं क्या लगा दूंगा, उत्तल लगा दूंगा, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, उत्तल लेंस हो जाएगा। तो उत्तल लेंस की आकृति कुछ ऐसी होती है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसके ऊपरी किनारे, इसके ऊपरी किनारे बेटा पतले हैं, ऊपरी किनारे पतले हैं, लेकिन बेटा ये बीच से, बीच में एक ऐसा है, बीच में बेटा ये मोटा है, बीच में कैसा है, ये मोटा है। तो परिभाषा में भी लिखते हैं ऐसा लेंस जिसके किनारे तो पतले होते हैं लेकिन वह बीच में मोटा होता है, इस प्रकार के लेंस को उत्तल लेंस कहते हैं। घबराने वाली बात नहीं है, अभी मैं आपको नोट्स दूंगा, बस आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। क्या ये बात आपको समझ में आई कि किस तरह से हमने गोलीय दर्पण से उत्तल लेंस का निर्माण कर दिया? अरे बोलो, ये बात समझ में आई कि किस प्रकार से मैंने गोलीय लेंस से उत्तल लेंस का निर्माण कर दिया? बोलो बोलो, समझ में आ गई क्या? हाँ सर समझ में आ गई बात। ये वाली बात तो आपको समझ में बहुत बढ़िया तरीके से आ गई होगी। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं, एक बार जरा इसको क्लीन करते हैं और अब मैं बताऊंगा कि कैसे अवतल दर्पण का निर्माण होता है। आपको दो गोलीय लेंस तो चाहिए ही होंगे। आ जाओ, इस बार दोनों गोलीय लेंस को इस तरह से लिखते हैं। देखो, एक गोली लेंस यहां पे बना लिया हमने, ठीक है, और एक गोली लेंस इसके बगल में बना लेता हूं, ये एक गोली लेंस इसके बगल में बना लिया। इस बार दोनों को जोड़ा नहीं है, अगल बगल मैंने क्या किया, दो गोलीय लेंस रख दिए और बेटा यहां से इसको जोड़ दिया, यहां से इसको जोड़ दिया और यहां से बेटा इसको जोड़ दिया, ऐसे करके ऐसे जोड़ दिया। अब बाकी बचा हुआ हिस्सा बेटा काट दिया, मतलब ये वाले हिस्से को यहां से काट दिया, इसको यहां से काट दिया, इसको यहां से काट दिया और इसको यहां से काट दिया। तो जो निकल के आया ना, अरे जरा ध्यान से देखना, जो निकल के आया ना वो कुछ ऐसी आकृति का लेंस निकल के आया, वो कुछ बेटा ऐसी आकृति का लेंस निकल के आया और इस आकृति के लेंस को अवतल लेंस कहते हैं। क्या कहते हैं? अवतल लेंस कहते हैं। अरे जरा ध्यान से समझ लेना बेटा, इसको क्या कहते हैं? इसको अवतल लेंस कहते हैं। अगर आप अवतल लेंस को अच्छी तरीके से देखेंगे तो आपको एक चीज पता चलेगी कि ये किनारों पर मोटा है, किनारों पर कैसा है बेटा? मोटा है। लेकिन लेकिन ये जो बीच वाला, जो सेंटर वाला पार्ट है, सेंटर वाले पार्ट में पतला है, यानी वह लेंस जो किनारों पर मोटे हों और बीच से पतले हों, इस प्रकार के लेंस को अवतल लेंस कहते हैं। और मैंने आपको बताया कि किस तरह से ये गोलीय लेंस से बनता है, किस तरह से ये गोलीय लेंस से बनता है। इसको मैंने बेटा आपको डिटेल में सिखाया है। इसको मैंने क्या किया है, आपको डिटेल में सिखाया है कि किस तरीके से लेंस बनाए जाते हैं। जब आप यहाँ पे पढ़ रहे हैं तो आपके कॉन्सेप्ट अच्छे होना चाहिए। जब आप पढ़ के जाएं तो आपको मजा आए कि हाँ हमने कुछ सीखा है, हमने रटा नहीं है, हमने सीखा है। तो I hope ये वाली बात आपको समझ में आ गई होगी। अब मैं, मैंने कहा था कि मैं आपको बोर्ड की नोट्स दूंगा, तो आइए मैं आपको बोर्ड्स की नोट देता हूं कि किस तरह से आपको अपने अपने बुक्स में लिखना है। बुक्स में नहीं बेटा, बुक में मत छाप लेना, अरे कॉपियों में लिखना है, नोट्स बनानी है। जरा ध्यान से देखना, जरा ध्यान से देखना, ये कौन सा लेंस है? अरे बोलो, अभी अभी बताया था ना, ये कौन सा लेंस है बेटा? इस लेंस को बोलते हैं उत्तल लेंस। क्या बोलते हैं बेटा जी? इसको हम उत्तल लेंस बोलते हैं। और इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम अवतल लेंस बोलते हैं, इसको हम अवतल लेंस बोलते हैं। तो इतनी बात तो सभी बच्चों को समझ में आ गई होगी। अब नोट्स कैसे लिखना है ये देख लो। अरे ये यहां पर लिखा हुआ है बेटा, जरा ध्यान से देखो। देखो, वह लेंस जो किनारों पर पतला हो, बीच में मोटा हो, किनारे देखो और बीच वाला पोर्शन देखो, तो जो लेंस किनारों पर पतला होता है और बीच में मोटा होता है, इस प्रकार के लेंस को उत्तल लेंस कहते हैं। बच्चों जरा ध्यान से देखो, क्या कहते हैं? उत्तल लेंस कहते हैं। और ऐसा लेंस जो किनारों से मोटा हो लेकिन बीच में पतला हो, इस प्रकार के लेंस को अवतल लेंस कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? इस प्रकार के लेंस को अवतल लेंस कहते हैं। अरे बच्चों बताओ, क्या सारी बातें समझ में आ रही हैं? क्या चीजें यहीं पर रट जा रही हैं? क्या पूरा लेक्चर अटेंड करना, सारी चीजें समझ में आएंगी। तो अगर आपसे कभी पूछा गया अवतल लेंस और उत्तल लेंस में अंतर बताइए, बेटा जब भी पूछा जाता है तो इससे अंतर में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अंतर आपके सामने है, आपको ऐसे ही लाइन खींचनी है, आपको ऐसे ही डायग्राम बनाने हैं, देन आपको ऐसे ही लिख देना है। ये आपका अंतर हो जाता है एक दो नंबर वाला। और अंतर होते हैं, अब इस समय से समय के साथ आप सीखते जाएंगे और आपको अपने आप चीजें आएंगी। अरे बोलो, इतनी बातें आपको सबको समझ में आ गई हो क्या? इतनी बातें सबको समझ में आ रही हैं? अगर इतनी बातें बेटा जी आप लोगों को समझ में आती हैं तो आओ थोड़ा सा और बातें करते हैं। अब सर किसकी बात करेंगे? तो मैं आपको बताऊंगा कि लेंस का प्रकाशिक केंद्र और लेंस का मुख्य अक्ष क्या होता है।
लेंस का प्रकाशिक केंद्र क्या है और मुख्य अक्ष क्या है, पहले समझते हैं, बाद में नोट्स लिखते हैं। आइए जरा ध्यान से गौर फरमाइए, देखिएगा इस लेंस को हमने क्या बोला था बच्चों, इसको हमने उत्तल लेंस बोला था, और इसको क्या बोला था मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, इसको हमने अवतल लेंस बोला था। तो अगर मैं अगर मैं क्या करूं, अगर मैं एक लाइन ऐसे खींच दूं, यूं करके, यूं करके एक लाइन में खींच दूं, तो क्या सर कहीं से भी लाइन खींच सकते हैं क्या? अरे सर कहीं से भी लाइन खींच सकते हैं क्या? नहीं बेटा जी, आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए थोड़ा सा आपको कलाकारी करनी पड़ेगी। सर कैसे करी, करेंगे कलाकारी? आपको पता है क्या कि अभी अभी आपने एक गोला लिया था ऐसे करके, एक गोला बेटा ऐसे लिया था आपने, और एक गोला कैसे लिया था आपने, एक गोला आपने बेटा जी ऐसे लिया था, ऐसे लिया था, तब जाकर इन दोनों को हमने जोड़कर इस लेंस को हमने बनाया था। इतनी बातें तो सबको समझ में आती होंगी। तो इस गोले का केंद्र कहां है? इस गोले का केंद्र कहां है? इस गोले का केंद्र यहां पर है। और इस गोले का केंद्र कहां पे है? इस गोले का केंद्र यहां पर है। तो हमें जो लाइन खींचनी है वो केंद्र से खींचनी है। और आपने दर्पण में पढ़ा होगा कि इस केंद्र को वक्रता केंद्र कहते हैं। और एक लेंस में, एक लेंस में बच्चों ध्यान से समझना, दो वक्रता केंद्र होते हैं। आज का लेक्चर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज अगर आप नहीं समझ पाएंगे तो आगे का लेंस का टॉपिक आप नहीं समझ पाएंगे बच्चों। तो जरा ध्यान से देखना, क्योंकि यहां पर दो गोलीय दर्पण है, इसीलिए यहां पर हर एक चीज दो दो होगी। लेंस में सभी चीजें दो दो होती हैं, यानी ये वक्रता केंद्र पहली वाली सी वन और ये दूसरी वाली सी टू। यहां पर हमने लिखा दो वक्रता केंद्र हैं, एक आपको लाइन खींचनी है जो दोनों वक्रता केंद्र को मिला रही हो या जोड़ रही हो, इसी लाइन को मुख्य अक्ष कहते हैं बच्चों। क्या कहते हैं जरा ध्यान से देखो, इसी को मेरे प्यारे प्यारे बच्चों मुख्य अक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा जी? मुख्य अक्ष कहते हैं। यानी वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा को मुख्य अक्ष के नाम से जाना जाता है। आपको यह चीज अगर समझ में आ गई होगी तो अब मैं इस गोले को हटा देता हूं। बेटा गोले का काम इतना था कि आपको बतिया समझ में आ जाए कि मैं क्यों सी वन और सी टू लिख रहा हूं, बस आपको इतना समझाना था। अभी आप समझ नहीं पाते कि सर ये कैसे आपने लिख दिया, सर ये कैसे आपने लिख दिया, आपको नहीं समझ में आता, मुझे पता है ना। तो बेटा इसके लिए मैंने क्या किया था, मैंने गोला बना दिया था ताकि आपको समझ में आ जाए कि सी वन और सी टू कहां से आया। अरे बोलो ये बात समझ में आई क्या? हाँ सर आ गई। अब जरा ध्यान से समझना बेटा, ये जो लेंस है ना, लेंस का ये जो सेंटर वाला पार्ट है, ये सेंटर वाला पार्ट जो बेटा जी है, ये सेंटर वाला पार्ट, इस सेंटर वाले पार्ट को हम प्रकाशिक केंद्र कहते हैं और ये एक नया टर्म है आपके लिए। अभी तक पूरे इतने लेक्चर्स हमने देख लिए इस light chapter के, लेकिन प्रकाशिक केंद्र नाम का कोई नहीं आया था। अभी ये नया आ रहा है, यानी लेंस के बीच वाले पार्ट को, सेंटर वाले पार्ट को प्रकाशिक केंद्र कहते हैं और इसे ओ फॉर ऑरेंज से इंडिकेट करते हैं। यानी यहाँ पर ओ लिख दोगे तो ये क्या हो गया, प्रकाशिक केंद्र हो गया। तो ये हमने सजा दिया उत्तल लेंस को कि उत्तल लेंस में दो हमने वक्रता केंद्र बना दिए और हमने यहाँ पर मुख्य अक्ष बना दिया और हमने यहाँ पर प्रकाशिक केंद्र बता दिया। यहाँ पर हमें बताना ही था कि वो प्रकाशिक केंद्र और मुख्य अक्ष क्या है, दोनों को मैंने बता दिया, दोनों को मैंने बता दिया। अब जरा इस डायग्राम में देख लो, अवतल दर्पण में ये सब चीजें कहाँ पर होंगी। तो देखो ये हमने एक लाइन खींच दी ऐसे करके, ये बेटा सेंटर से एक लाइन खींच दी। आपको पता है कि बीच वाले पार्ट को, सेंटर वाले पार्ट को प्रकाशिक केंद्र कहते हैं और इसे ओ से निरूपित करते हैं। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर बेटा ये क्या होगा, बेटा ये होगा C1 और ये क्या होगा यहाँ पर, ये होगा C2। अरे बेटा जी अगर कंफ्यूजन हुआ करे तो गोला बना लिया करो, ऐसे करके गोला बना लिया करो। ये देखो ये बेटा गोला बना लिया और ये गोला बना लिया, तो हमें एक चीज समझ में आई कि हाँ ये सेंटर वाले पार्ट को ही हम क्या कहते हैं, C2 कह देते हैं। तो ये वाली आपको बात समझ में आ गई होगी। और ये जो लाइन मैंने खींची है जो C1 और C2 को मिला रही है, इस लाइन को मुख्य अक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, इस लाइन को मुख्य अक्ष कहते हैं, मुख्य अक्ष कहते हैं इस लाइन को। ये हमने लिख दिया। तो आपको अब फिर से गोला हटा देते हैं बेटा, गोला तो केवल इसलिए था ताकि आपको ये समझ में आ जाए ना कि कहाँ पे कौन सी चीजें हैं, और ये बात मैंने रिपीट भी कर दी है। ठीक है, ठीक है बेटा जी, आ जाओ आ जाओ, चलो ठीक है, चलो आ जाओ, जल्दी आओ। सभी बच्चों को समझ में आ रहा है क्या? ये सभी चीजें समझ में आ गई क्या? अरे इनमें से कोई चीज जो बच्चों को समझ में ना आई हो अभी बताओ, कमेंट करो, जल्दी से कमेंट करो तो मैं इसका आंसर भी आपको दे पाऊँगा। ये बात समझ में आई कि मुख्य अक्ष क्या होता है और प्रकाशिक केंद्र क्या होता है, ये दो बातें मैंने एक्सप्लेन की हैं। यानी लेंस जो है ना उसका सेंटर वाला जो पार्ट है ना, ये सेंटर वाला पार्ट को हम प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। और मुख्य अक्ष क्या होती है बेटा, जब C1 और C2 को एक रेखा काट रही हो, इसी को मुख्य अक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? मुख्य अक्ष कहते हैं। और ये कैसे पता चलेगा कि प्रकाशिक केंद्र यहीं पर होगा? तो एक युक्ति है जानने, जानने की एक युक्ति है। तो कैसे जानोगे?
एक रेखा कोई यहाँ से गुजार दो, तो एक रेखा अगर गुजार दोगे तो वैसे रेखा तो मुड़ जानी चाहिए लेंस में, लेकिन रेखा बिना मुड़े सीधे गुजर जाएगी। इसी तरह यहाँ पर भी होगा कि बिना मुड़े सीधे गुजर जाएगी। तो जिस भाग से ये ऐसे सीधे निकल जाए उसी भाग को प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। इस तरह से भी तुम प्रकाशिक केंद्र को जान सकते हो। कोई कंफ्यूजन हो तो बता दो। यहाँ तक की सारी बातें आपको समझ में आई। या तो सेंटर वाला पार्ट बोल सकते हो, या तो वह भाग जहाँ से किसी आपतित किरणों को गुजारा जाता है तो बिना अपवर्तित हुए सीधे निकल जाती हैं, इस भाग को प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। आइए बोर्ड वाली नोट्स लिखते हैं। आइए बेटा जी बोर्ड वाली नोट्स लिख लेते हैं। फिर आप कहेंगे सर आपने लिखवाया नहीं है, तो इसीलिए बेटा मेरा काम है आपको सारी चीजें वेल एक्यूरेट तरीके से देना, ताकि आप घर में बेहतरीन तरीके से पढ़ सकें। आइए जरा ध्यान से देखिएगा चीजों को। देखो मुख्य अक्ष क्या है, तो मैंने क्या कहा, लेंस के दोनों गोलीय दोनों गोलीय पृष्ठों के वक्रता केंद्र C1 और C2, ये C2 लिखा है बेटा, C1 और C2 से होकर जाने वाली सीधी रेखा को लेंस का मुख्य अक्ष कहते हैं। उतनी देर से यही तो समझा रहा था, कुछ नई बात आ गई है क्या यहाँ पर नोट्स में? नई बात नहीं आई, यही समझा रहा था उतनी देर से मैं। आ जाओ अब आगे देखते हैं प्रकाशिक केंद्र क्या होता है। लेंस के अंदर मुख्य पर मुख्य अक्ष पर स्थित जिस बिंदु से होकर प्रकाश की किरणें अपवर्तन के पश्चात आपतित किरणों के समांतर निकल जाती हैं या बिना मुड़े निकल जाती हैं, उनको हम क्या कहते हैं, उस भाग को हम कहते हैं लेंस का प्रकाशिक केंद्र, जिसे ओ से निरूपित करते हैं, जिसे ओ से निरूपित करते हैं। यानी लेंस का वह भाग जहाँ से कोई किरणों को गुजारा जाए तो वो अपवर्तित ना हो, सीधे निकल जाए, तो ऐसे भाग को, उस स्थान को क्या कहेंगे, प्रकाशिक केंद्र कहेंगे। अरे बोलो, ये बातें आपको समझ में आ रही हैं? हाँ सर, ये सारी बातें जो आपने समझाई वो सारी बातें हमें समझ में आई, और जो नोट्स आपने दी वो हमने अपनी अपनी नोट्स में लिख ली है या लिख लेंगे। बेटा जरूर लिख लेना, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट बात है। अगर आप लिखेंगे नहीं तो आप पढ़ेंगे नहीं, और अगर पढ़ेंगे नहीं तो बोर्ड में अच्छा आप कर नहीं सकते हैं। नोट्स वेरी इंपॉर्टेंट होती है बोर्ड के लिए, इसीलिए मैं आपके लिए नोट्स लेकर आता हूँ। आई होप ये लेक्चर आपने एंजॉय किया होगा। Thank you so much for watching. Tata, bye bye.